हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यदि आपने आधार कार्ड के अंदर अपना बायोमेट्रिक को अपडेट किया हुआ है, जैसे बायोमेट्रिक के अंदर अपना फिंगरप्रिंट या फिर आप अपना आइरिस को अपडेट किए हुए हैं और आप ये जानना चाहते हैं कि आपका जो आधार डेटा है यानी बायोमेट्रिक है वो अपडेट हुआ है अथवा नहीं हुआ है, तो आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं। आप घर बैठे अपने ही फ़ोन के माध्यम से ये चेक कर सकते हैं कि आपका biometric update hua hai अथवा नहीं हुआ है। तो भाई इसके लिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल फ़ोन को ओपन कर लेना है, फिर किसी भी एक ब्राउज़र को खोलना है, फिर यहाँ पर आकर के आपको सिंपली टाइप करना है एस एस यू पी, ठीक है। एस एस यू पी को आप टाइप कीजिएगा यहाँ पे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे एस एस यू पी को आपको टाइप करना है। टाइप करने के बाद इसे आपको सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद जो पहला वेबसाइट आएगा, जो कि आप देख पा रहे होंगे S S U P dot U I D I dot G O V dot in, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो जो पहला वेबसाइट यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि माफ़ कीजिएगा, इसका जो ऑफिशियल पोर्टल देखने को मिलेगा, इसमें कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें से एक ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है check enrolment and update status. आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करिएगा, एक नया पेज आपकी स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले होगा। आप फिर इस पेज की सहायता से आप जो है अपना बायोमेट्रिक का जो अपडेट स्टेटस है ये पता कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए बायोमेट्रिक का अपडेट स्टेटस को पता करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। एक इनरोलमेंट आईडी का, दूसरा एसआरएन का, तीसरा यूआरएन का। भाई एसआरएन का मतलब होता है सर्विस रिक्वेस्ट नंबर, यूआरएन का मतलब होता है अपडेट रिक्वेस्ट नंबर, ठीक है। वहीं यहाँ पे कह रहा है इंटर इनरोलमेंट आईडी, तो यहाँ पे भाई आपको सिंपली जो है ये तीनों में से जो भी आपके पास होगा उसे आप इंटर कर सकते हो। देखिए आपने अपना biometric update किया होगा तो उसमें आपको एक पावती मिलता है, एक रसीद मिलता है, ठीक है, एक रसीद मिलता है। उसी रसीद के अंदर आपका इनरोलमेंट आईडी नंबर मेंशन होता है। मैं अभी आपको दिखाने भी वाला हूं कि रसीद के अंदर कहां पे इनरोलमेंट आईडी होगा और फिर कैप्चा को इंटर कर लेना है, ठीक है। अब चलिए मैं रसीद के अंदर दिखा देता हूँ कि इनरोलमेंट आईडी कैसे आपको मिलेगा। देख मेरे भाई, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपको रसीद मिला आ, मिला होगा। इसी रसीद के अंदर यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। अब भाई रसीद के अंदर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो है वो अपडेट रिक्वेस्ट नंबर लिखा गया है, ठीक है। ये अपडेट रिक्वेस्ट नंबर और ये आपका डेट, ठीक है, ये दोनों को मिला करके आपका इनरोलमेंट आईडी नंबर बन जाता है, ठीक है, 28 डिजिट का। टोटल दोनों को मिलाकर के आपका जो है 28 अंक का इनरोलमेंट आईडी नंबर बन जाएगा, ओके। अब भाई देखिए कैसे आपको इंटर करना है तो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये आपको इनरोलमेंट आईडी नंबर डालना है, उसके बाद ये जो डेट दिया गया है ना इसे आपको उल्टा डालना है, ठीक है। जैसे छब्बीस बारह दो हज़ार तेईस है तो दो हज़ार तेईस पहले इंटर करना है, फिर बारह इंटर करना है, फिर छब्बीस इंटर करना है। फिर आपको ये जो समय दिया गया है जिसमें घंटा, मिनट और सेकेंड है, ठीक है, आवर, मिनट और सेकेंड है, तो तेरह उन्नीस उनसठ है ना, इसे एज it is आपको इंटर कर देना है, ओके। अब इतना डालने के बाद ये आपका ट्वेंटी एट डिजिट का इनरोलमेंट आईडी नंबर बन जाएगा। चलिए फटाफट मैं इसे इंटर कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो मेरे भाई कि मैंने डिटेल्स को फिलअप कर लिया है, जो इनरोलमेंट आईडी नंबर है उसे मैंने इंटर कर दिया है। 28 डिजिट का ये इनरोलमेंट आईडी नंबर है। और भाई यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे और यहाँ पे आप गौर कर पा रहे होंगे कि मैंने डेट को जो है वो उल्टा डाला है। देखिए 2023 को पहले डाला है, फिर 12 यहाँ पे, फिर 26 है, यानी कि पहले वर्ष है, फिर महीना है और फिर दिन है। उसके बाद जो समय दिया गया है ना, उस समय को मैंने as it as it is डाला हुआ है। फिर इधर जो अपडेट रिक्वेस्ट नंबर था उसे मैंने डाला हुआ है, ठीक है। दोनों को मिलाकर के भाई 28 डिजिट हो जाता है। उसके बाद जो कैप्चा यहाँ पे दिया गया उस कैप्चा को फिल करना है। फिर दोस्तों सबमिट वाला बटन है, सबमिट वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब भाई सारा डिटेल को फिल करके चलिए सबमिट वाला बटन के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। अब देखिए सबमिट वाला बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, क्लिक कर दिए, यहाँ पे इनवैलिड कैप्चा आता है। देखिए हो सकता है फर्स्ट टाइम आपका इनवैलिड कैप्चा है, कोई इशू नहीं, फिर फिर से आपको सेकेंड टाइम ट्राई करना है, ठीक है। अब फिर से मेरे भाई यहाँ पे मैंने डेटा को फिर से फिलअप कर लिया है, कैप्चा को फिर से री इंटर किया है। अब चलिए सबमिट वाला बटन के ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है। देखिए क्लिक करने के बाद फाइनली यहाँ पे स्टेटस आ चुका है और आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे स्टेटस के अंदर आ चुका है request accepted stage, validation stage और कंप्लीटेड, यानी कि जो मैंने बायोमेट्रिक अपडेट के लिए रिक्वेस्ट डाला था उसे एक्सेप्ट किया गया, स्वीकार किया गया, उसका जांच पड़ताल करके किया गया और फाइनली सारा डेटा चूंकि मैंने सही फिल किया था तो ये कंप्लीट हो चुका है और हमारा आधार जनरेट कर दिया गया। देख सकते हैं your Aadhaar has been generated while your Aadhaar is being printed and posted to you, please download e Aadhaar from W W dot U I D I dot G O V dot in. कह रहा है कि जब तक कि आपका आधार कार्ड को प्रिंट किया जाता है या और पोस्ट किया जाता है आपको, तब तक भाई आप चाहो तो अपना आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। मतलब फाइनली हमारा आधार कार्ड का जो बायोमेट्रिक स्टेटस है वो आ चुका है, अपडेट हो चुका है हमारा बायोमेट्रिक, ठीक है। तो भाई कुछ इस प्रकार से आपका जो मैसेज है या फिर आपका स्टेटस है वो डिस्प्ले होता है, तो आप समझ जाइएगा कि आपका आधार कार्ड जो है वो अपडेट हो चुका है, बायोमेट्रिक आपका अपडेट हो चुका है। और अगर आपका कुछ एरर बताता है तो भाई आप यहाँ पे एक बार फिर से रिट्राई कर सकते हैं। और भाई इसके रिगार्डिंग किसी भी प्रकार का कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों को कोटि-कोटि धन्यवाद।